वेल्कम सुदेंट्स आज हम देखने वाले हैं वर्क्षिट नॉम्बर ट्वेंटी थी जो की है 26 ऑफ ऑगस्त की हम दिखेंगे क्लास नाइन्थ की वर्क्षिट इसके अंदर मैथ फिर साइंस और फिर हिंदी वर्क्षिट स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहते है कि वर्क्षिट की सारे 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 कांसेट अच्छे समझें और इसमें जो हमने आंसर दे रखे हैं वह एक सेंपल आंसर है जिसको आप पढ़के समझ के अपने वर्ड्स में खुद लिखें ताकि आपको अच्छे से समझ माय है और आप एक्जाम के लिए प्रिपेर हो सकें आई चलते हैं इसी बात से वर्क्षिट की तरफ मैथ की वर्क्षिट में हम जो कॉंसेट है वर्टिकली ऑपोसिट की जो थेयरम है अभी हम प्रूव करके देखेंगे वर्टिकली ऑपोसिट अंगल की उसके वेसिस पर एक एक एक्जामपल है यह दो कोशन्स है तो यह जो अपने नेक्स वर्क्षिट वर्क्षिट साइंस की तरह और हिंदी की तरफ आई चलते हैं सीधा बोर्ड की तरफ लाइन से अंगल्स के अंदर और एक थियोरम इनोंने दी है उस थियोरम का प्रूफ बहुत इंपोर्टेंट है तब ही करा रहा हूं अगर सिर्फ थियोरम समझ कर रही है सीधी लाइन ठीक है तो हम इस तरह के से एक सीधी लाइन हम यहाँ पर दो रेखा हैं हम बना देते हैं टू लाइन इंटरसेक्ट इच अदर लिन वर्टिकली ऑपोसेट अंगल्स अर इकोल तो यह सामने वाले जो एंगल्स हैं वह इकोल होने चाहिए यह लिए पीक्यू आरेज दाल दो को दिक्कत थूड़ना है उसमें तो यह वाला जो पॉइंट है इसको मैं ओ मार्क कर देता हूं अब यहाँ पर मैं नंबर दा देता हूं वान टू त्री और फॉर अब हमें प्रूव क्या करना है देखो गिवन टू प्रूव हमें लिखना ह होता है तो कैसे लिखते हैं वह देख लेते हैं सबसे पहरे लिखते हैं गिवन मतलों क्या क्या दे रखा है ए ओवी and COD are lines intersecting at point O ठीक है बहुत ही सिंपल से भाशा में हमने बता दिया यह लाइन यह लाइन दे रखी है और O से पास कर रही है वो तो हमें to proof क्या करना है to proof करना है कि सामने वाले वर्टिकल यह opposite आंगल क्या है वो equal है तो सामने वाले 1 और 2 एकल है और दूसरी चीज़ 3 और 4 एकल है तो हमें इसको proof करना है अब चलते हैं proof की तरफ कि proof करना कैसे है ठीक है तो यह अगर सीधी लाइन है यह सीधी लाइन पर ध्यान देना अगर यह सीधी लाइन है हमने लास वरक्षेट में पढ़ा थेक सीधी लाइन हो तो कौन सा एंगल बनता है लीनिया पर बन जाता है लीनिया पर तो एज as aob is a straight line so angle 3 plus angle 2 equals to 180 degree तो यह पहली चीज़ हो गई अब इसी तरीके से आप यह बली मान लो as cod is a straight line so 1 plus 3 equals to 180 degree इसमें ध्यान देना कुछ बच्चे बोलेंगे सर मैं दूसरी करफ कर ले सकता हूँ आप ले लो लेकिन एक चीज़ ध्यान रखे कि जहां पर 3 और 3 यहां पर मैंने कॉमन लियान है अगर आप टू और टू कॉमन लेना चाहिए फोर और फोर कॉमन ले चाहिए लेकिन एक कॉमन जरूर ले लेना ताकि वह कट जाए अब देखो यह चीज़ भी 180 के बराबर जैसे मैं बोलू एक बंदा है उसके पास 180 रुपे हैं जो दूसरा उसका स्कोर है स स्कोर उसने कंपेटिशन में ब्पाट लिया उसका 180 स्कोर आया दूसरा बंदा है उसका 180 स्कोर आया तो यह दो लू बराबर हुए नहीं नहीं वह तो सबोस्वित यह एक व्रेंट है यह पहली स्कोर कर रोा जा嗎 तो एंगल 1 प्लस एंगल 3 बराबर हो गए और 3 और 3 तो दोनों में था ठीक है दोनों तरफ था दोनों प्लस में था हम इसको कर सकते हैं काट सकते हैं तो हमें मिल गया एंगल टू जो है एंगल वन के बराबर आई एंगल वन के बराबर है तो यही तो चाहिए था ठीक है अब आपको एक मिलके आप इसी तरीके साथ दूसरा भी निकाल सकते हैं तो हम यहां पर लिख देंगे सिमिलरली एंगल 3 एकोल स्टू एंगल 4 यह तो हो गई प्रूफ की बात अब इस थियोरम को आप समझ ले जैसे कहीं पर लाइन क्रॉस दिख जाएं तो सामने वाला एंगल एकोल हो जाता है यह थियोरम बहुत इंपोर्टन्ट है आगे चलते हैं कोशन की तरफ आगे चलते है जो रेशियो है इन दोनों एंगल्स का वो 2 इस्टू 3 है तो जब भी आपको कोशन रेशियो में देदी आ जाए तो आप सीधी सीधी बात समझ लें कि वो 2x और 3x हो जाएगा तो मैं यहाँ पर रिख सकता हूं therefore a equals 2x और b equals 3x ऐसा क्यों फिर दो बात समझाते हैं तो 2 इस् तो 3 अगर a को 4 तो b को 6 तो इसका मतलब क्या है दो से multiply कर रहे हैं दोनों तरफ कुछ भी होगा तो दोनों तरफ होगा multiply तो यहाँ पर अगर 6 मिलेगा तो यहाँ पर कितना मिल जाएगा 9 तो इसका मतलब इसको गुणा करा जा रहा है किसी एक नंबर से x और इसको भी वरियेबल में आपको उसको लिखना होता है क्योंकि उसकी exact value नहीं पता यह हमने यहाँ पर लिख दी यह हम सॉल्यूशन में तो a और b हमारा 2x 3x आगया मांगा उन्होंने c है ठीक है c मांगा हुआ है पहले यहाँ पर यह लाइन पूर 90 डिग्री है यह सीधी लाइन दिख हो गया जब 90 180 तो उसी तरीके से नहीं कह सकता हूं a प्लस b जो है वो 90 डिग्री है ठीक है दे रखा है उन्होंने a कितना 2x b कितना 3x इकोस तो 90 यह आए 5x इकोस तो 90 और x इकोस तो 90 अपॉन 5 कितना हो गया 18 डिग्री तो 18 डिग्री x की value आ गई अब उन्होंने c मांगा थ पर द्यान दें तो c जो है वो इस सीधी लाइन पर है ऐसी सीधी लाइन पर m n वाली जो सीधी लाइन है वो और यहां से एक लाइन जा रही है तो यह एंगल कौन सा है b और यह एंगल कौन सा है c तो मुझे b चाहिए c से पहले b चाहिए होगा तो मैं दिख देता हूं वेफ B की वेली मिलगी 54 और B और C क्या है एक CD लाइन बना रहे है तो CD लाइन बनाते ही 180 degree कौनसी property B प्लस C equals to 180 degree property कौनसी linear pair CD लाइन बन रही है linear pair तो इसको यहां पर solve कर देते हैं B की वेली कितनी 54 54 plus c equals to 180 c equals to 180 minus 54 so c की वेली कितनी हो गई 60 हो जाती है 120 126 डिग्री यह आपका पहला आंसर हो गया question number two तो बहुत ही असान है यह आपने अभी देख लिया है यह आप पर vertically opposite angle से वी बन रहा है आप पर तो आपने देखा होगा यह सामने वाला एंगल बराबर हो जाएगा 50 और यह लिख देंगे y equals to 50 vertically opposite angle property पूरा form फुल फॉर्म रिखें और यहाँ पर यह लाइन सीधी बन रही है यह लाइन सीधी और y और z आप निकाल सकते हैं y plus z equals to 180 degree यह कितना आगया linear pair y की वेली कितनी 50 50 plus z equals to 180 degree z equals to 180 minus 50 z की वेली कितने आ गई पांचे एक सो तीस बहुत ही सिंपल सा कोशन था बहुत ही कम one or two marks का आ जाता है अगर कोई साइंस के अंदर जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं वह है fundamental unit of life उसके अंदर जो हमारा सब टॉपिक है वह है endoplasmic reticulum इसके बारे में हम डेटेल में पढ़ेंगे यह क्या है यह कैसा दिखाई देता है cell में और इसके साय तरह functions how does endoplasmic reticulum looks like यह पहरा चीज है what is its function in a cell इसके क्य काम है तो हम यह दो चीजों के बारे में बात करने वारे endoplasmic reticulum जिसको हम बोलते हैं ER is large network of membrane bound tubes तो basically what tubes है तो आपने देखा होगा यहां पर पिशली बार हमने सेल दिखाई था cell के अंदे यहां पर ऐसी ट्यूब जैसा structure था यह जितना भी यहां पर नीला नीला आपको दिखाई देरा यह है endoplasmic reticulum जिसको होता है large network of membrane bound tube तो ट्यूब जैसा structure होता है इसको दो टाइब म एक smooth endoplasmic reticulum जो रफ क्या होता है और स्मूद क्या होता है आई चलते हैं उसको देख लेते हैं जो रफ एंड़ प्लाजम क्रेटिकुलम होता है rough surface होता है इसका जैसे कि वन्होंने बताया है क्यों होता है इसका rough surface क्योंकि इसका जो particles होते है ribosomes के वह इसके साथ attached होते है औ तो बेसिकली ribosomes क्या करते हैं प्रोटीन बनाते हैं सेल के अंदर और रफ एंड़ प्लाजमिक रेटिकुलम मेंब्रेन इस कनेक्टेड विद आउटर नुकलियर मेंब्रेन यह जाके नुकलियर मेंब्रेन से देख रहे हैं यहां पर कनेक्टेड है सो इस तरीके से कनेक्ट होता है we know that all necessary function for the synthesis of protein are present in the nucleus on DNA DNA जो है वो nucleus में present होता है यह हम पहले ही worksheet में पढ़ चुके हैं whenever any part any type of protein is required by the cell these informations are carried out by RNA to ribosomes तो अगर cell को किसी भी type का protein चाहिए होता है तो वो किसको बता देता है ribosomes को बता देता है which manufactures the required protein on the basis of such information for the cell these proteins are sent to various parts in the cell by RER तो जैसे हमारी body में active body में जो हमारे blood vessels होते हैं veins होती हैं नारी जिसे हम कहते हैं उसके थूरु पूरी body के अंदर जो blood फैलता है जाता है सारे nutrients लेके उसी तरीके से RER rough endoplasmic reticulum पूरी cell में पूरे एक पूरे cell में ribosomes दवारा जो protein बनाया जाता है वो supply करता है इसलिए उसका जो structure है वो tube-like है आपने देख लिया है यहां पर image में अब देख लेते हैं smooth endoplasmic reticulum क्या है membrane doesn't have ribosomes तो यह सबसे basic इसका difference है rough वाले में ribosomes था और smooth वाले में ribosomes नहीं है on it seems smoother in appearance SER produce fat and lipid molecule so यह क्या काम करता है fat और lipid molecule produce करता है और rough वाले क्या produce करता था protein प्रोटीन प्रोटीन करता था इदियान रखेना है data important for cell functions some protein and lipid molecule help in building the cell membrane during cell division so यह जो काम है ACR का यह कहां पर काम आता है जब cell divide हो रहा होता है वहाँ पर इसको जो चुझे होता है some protein and lipid molecule help in building the cell membrane during cell division जब divide हो रहाता है तो cell membrane जो बनती है नहीं membrane जो बनती है उसमें protein और lipid molecule काम आता है इस process को किस process को इस division और यहां पर lipid molecule की जो process है इस process को कहते हैं membrane biogenes यह इसके बारे में भी question पूचा गया है अभी हम बात करेंगे the production of membrane is derived by endoplasmic reticulum so यह तो हो गए आपकी worksheet की discussion आगे उन्होंने कुछ facts भी दे रखे है endoplasmic reticulum also provides surface for certain biochemical activities in cell in the liver cell of vertebrates vertebrates क्या होते हैं जो जिनकी backbone होती है human being SCR play a crucial role in detoxifying many poisons and drugs so यह और भी काम करता है कि अगर body में कुछ poison or drugs जैसे कोई चीज़ पहुंच जाते हैं तो इसको deep detoxify करता है कौन करता है smooth endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum also serve as channel for the transport of minerals between various region of the cytoplasm cytoplasm हमने देख लिए अदा पूरा पूरा जो लीक्विटी पार्ट होता है वो cytoplasm होता है अब उसके ने जो tubes हैं जो endoplasmic reticulum की जो tubes हैं वो क्या करती है important material को भी इदर से उदर transfer करने में help करती है just like हमारी veins और between the cytoplasm and the nucleus so yes basically आप समझ लीजिए आपकी घर की जो pipes होती है न उसे तरीके से यह काम करती है endoplasmic reticulum form a network system in the sense तो उमीद करता हूं endoplasmic reticulum के बारे में समाझ में आ गया होगा कि ultimately एक तरीके से tube का काम है name and different between two type of endoplasmic reticulum एको मैं ने में आपको यहां पर मैं वक्षी में दिखा देता हूं और the difference है वह अभी थोड़ी ते में आपको दिखा देंगे at the end so name कौन कौन से हैं यह दो टाइप के हैं आगे चलते हैं question number two के तरह write one function of ribosome एक function बताना है ribosome का उमीद करते हैं आपको पता चली क्या होगा function क्या है ribosomes are the manufacturing site of protein in a cell तो यह इसका function हो गया ribosome का answer number three पर चलते हैं what is membrane biogenes यह answer number three हमने देख लिया था membrane biogenes क्या है some protein and lipid molecule help in building the cell during cell division this process is called membrane biogenes यहां से रहां तक आपका यह answer number three हो गया answer number four पर चलते हैं why RER RER की फुलों क्या थी जल्दी सब बताएं membrane is rough in nature rough क्यों होती है हमने बहुत बात कर ली है अब आपको पता चल जाना चाहिए rough इसलिए होती है क्योंकि उसके आजपास ribosomes attached होता है RER rough endoplasmic reticulum has rough surface in appearance because it has small particles called ribosomes attached to it बसकी तीन लाइनों का आपको यहां पर answer लिखना है तो आए चलते हैं अब answer number one दिखा देते हैं आपको so answer number one के अंदर हमने जो differentiate देखना था वो था rough और smooth endoplasmic reticulum का सबसे basic है it possesses ribosomes इसके पास ribosomes होते हैं does not have ribosomes इसका basic difference हो गया ठीक है दूसरा इसके अंदर और भी हमने exam दे रखे हैं इसके अंदर difference ताकि आपके exam के point of view से यह important topic हो जाए यह नहों कि आपको फिर्दबरा इसको कहीं और जाके देखना पड़े तो यह बहुत important topic है exam point of view से अब हम चलते हैं next worksheet की तरफ Hello students, चलिए अब आपकी हिंदी की worksheet देख लेते हैं ये भी है कार्यपत्रक नंबर 23, worksheet 23, ये 26 अगस्त की worksheet है तो ये जो आपकी कक्षा 9 की worksheet है ये रस्खान के जो सवैय हम कर रहे थे ये उसी की continuation में है worksheet तो रस्खान जी का एक और सवैय यहां पर दिया गया है जल्दी से वो देख लेते हैं तो प्रस्तुत सवैय में रस्खान जी ने गोपियों का श्री कृष्ण के प्रती प्रेम व्यक्त किया है कि गोपियां श्री कृष्ण जी को कितना प्रेम करती हैं कितना प्यार करती है ये उन्होंने रस्कान जी ने यहाँ पर दिखाया है, जिसमें गोपियां कृष्ण की प्रतेक वस्तु से बहुत प्यार करती है तो वो कृष्ण जी की जितनी भी चीजे हैं, उन से बहुत लगाव रखती हैं और उनी के द्वारा जो है, रस्कान जी ने उनका प्रेम दर्शाया है, तो मैं जल्दी से इसको यहाँ पर पढ़ देती हूं, मोर पखा सिरु उपर राखी हों, गुंज की माला गरे पहिरोंग श्री कृष्ण के प्रती प्रेमा भक्ती रखने वाली कोई गोपी अपनी सकी से कहती हैं कि मैं प्रियतम कृष्ण की रूप छवी को अपने शरीर पर धारन करना चाहती हूं, मतलब कि जैसे शरीर कृष्ण जी दिखते हैं, श्री कृष्ण जी दिखते हैं, मैं वैसे ही अ तो मोर पखा होता है मोर के पंखो से बना जो मुकुट है उसको मैं अपने सिर पर पहनूंगी और गले में घुंगुची की वनमाला पहनूंगी तो ये गुंज जो है वो गुंज एक तरह का जंगली पौधे का छोटा सा फल होता है इसे कुण्ज भी बोलते हैं और गुंगुच्ची भी बोलते हैं तो उसका एक छोटा सा जनगली पौदे का छोटा सा फल होता है और वो जब सूख जाता है तो उसकी माला बनाई जाती है तो गुंज की माला जो है मैं उन भूलों की पहनूंगी तो साथी साथ वो क्या करेंगी और कहती है कि मैं शरीर पर पीला वस्त्र पहन कर तो पितंबर यहाँ पर है पीतांबर मतलब की पीला वस्त्र और जाहतर क्रिशन जी जो है वो पीले वस्त्र ही पहनते थे तो वो यही कह रही है कि मैं भी क्रिशन की तरह ही पीला वस्त्र पहन कर हाथ में लाठी लेकर अर्थार्थ उन्हीं के वेश में वो गायों और ग्वालिनों के साथ घूमती रहेंगी अर्थार्थ उनकी गाएं चराएंगी तो यहाँ पर वो कह रहे है कि गोधन यानि कि स्वांग करूंगी जो जो बाते क्रिशन को अच्छी लगती हैं वे सब मैं करूंगी और क्रिशन की तरह ही वेश भूशा स्वांग दिखावा व्यवहार आदी करूंगी तो वो कहती हैं कि जो जो क्रिशन जी करते हैं जैसे वो कपड़े पहनते हैं जैसा वो स्वांग रचत जैसे ही वो दिखावा करते हैं, जैसा ही वो व्यवहार करते हैं, वो सब मैं करूंगी। स्वांग का मतलब होता है कोई रूप धारन करना या नाटक करना। तो पर कि क्रिशन जी क्या करते थे वह अलग अलग तरह के कपड़े पहन के अलग अलग वेश-bhूशा पहन कर स्व जिए सबी जो है बहुत ही मोहित हो जाते थे बहुत ही खुश हो जाते थे तो वो कह रही है मैं भी ऐसे ही कृष्म की तरह दोंगी अलग-अलग वेश्भूशा पैदूंगी जैसे वो वहवार करते थे मैं वैसे ही सब करूंगी या मुरली और की अधरान अधरी अधरान अधरोंगी लेकिन वो ये कहती है रस्खान कभी के अनुसार उस गोपी ने कहा कि मैं ये सब करूँगी मैं उनके वेश भूशा भी पहनूँगी मैं उनके जैसे कपड़े भी पहनूँगी वो जैसे काम करते हैं मैं वैसे ही गायों को भी सबकर looping मैं Morgan बीपेंगी मोर पंख की मुंपेंद में मुर्ली धर कृष्म की मुरली को अपने होटों पर कभी धारण नहीं करूंगी क्रिश्म की मुर्ली भी कहा जाता था क्योंकि वह मुडेरली ऑज्राते हुए हर समय नजर आते थे उनके हाथ में हमेशा मुर्ली रहती थी तो इसलिए उन्हें मुर्ली धर भी कहा गया है तो वो ये कह रही है गोपी कि मैं कृष्ण की तरह मुर्ली लेकिन अपने होटों पर कभी भी नहीं रखूंगी तो ये अधर जो है अधरा यहां लिखा है अधर का मतलब होता है हूट तो उनको कभी भी मैं धारन नहीं करूंगी कभी उस मुर्ली को नहीं अपने होटों पर लगाऊंगी क्यों? क्यूंकि मुर्ली जो है वो उनके प्रिये कृष्ण को बहुत ही ज़ादा पसंद है मुरली को होटो पर रखने का अधिकार भी श्री कृष्ण का ही है और वे ही इससे मधुरतान सुना सकते हैं तो वो कह रही है मैं सब कर लूँगे लेकिन मुरली जैसी जो चीज है उसको होटो पर रखने का अधिकार सिर्फ श्री कृष्ण का ही है और वो ही उससे जो हैं बहुत ही मदुर संगीत बजा सकते हैं और वो उनसे बहुत जादा प्रिय है मुल्ली उनको इसलिए मैं उसे नहीं चुऊंगे उसे अपने होटों से नहीं लगाऊंगे क्योंकि वो जो कृष्ण जी कर सकते हैं वो कोई और नहीं कर सकता और मैं तो बि तो पहला उत्तर आपका यही है कि प्रस्तुत पद्यांज के अनुसार गोपी श्रीक्रिशन की भाती मोर पंखों से बना हुआ मुकुट गले में कुंज की माला और उनके समान पीले वस्तर धारण कर अपने हाथों में लाठी लेकर वन में ग्वालों के संग गायों को चारा देने को तयार है आगे चलते हैं प्रेशन दो पर प्रेशन दो आपका कहता है गोपी मुरली को अपने होटो पर क्यों नहीं रखना चाहती तो प्रेशन 2 का उत्तर यही है जैसा मैंने आपको description में समझाया क्य सिर् साया है कि गोपी मुरली को आपका कहता है कि जिस पंक्ति में कवी रस्खान जी का नाम आया है उस पंक्ति को लिखिये तो यहां पर मैं आपको सवया दिखा देती हूं जैसे ही आप इस सवया को देखते हैं तो आपको दिख जाएगा कि रस्खान जी का नाम कहां आया है जी हां यह जो तीसरी पंक्ति ह भावतो वो ही मेरो रसखानी सो तेरे कहे सब स्वांग करोंगी तो यहां रसखानी जो है वो रसखान जिने ब्रज भाषा में इसको अपने नाम को लिखा है तो यह रसखान जिका नाम इस पंक्ति में आया है तो यही आपका उत्तर तीन है चलते हैं अब आपके प्रशन चार पर तो प्रशन चार आपका कहता है प्रस्तुत पद सथा शब्दार्थ में से अपनी पसंद के किनी पांच शब्दों का प्रयोग कर पांच वाक्य लिखिए तो यहाँ पर जो पद है आपको दे रखा है साथी साथ आपको यहाँ शब्दार्थ भी दे रखे हैं यहाँ पर अगर आप देखेंगे मोर पका रखोंगी गुंज गरें तो इस तरह से आपको कई तरह के शब्द और उनके शब्दार्थ भी दिये हुए हैं साथी इस पद्यांच में से भी कोई भी आप पांच शब्द चुन सकते हैं और फिर आप उनसे पांच वाक्य बनाएंगे मतलब हर शब्द से एक-एक वाक्य बनाएंगे तो यहाँ पर हमने जो चुने हैं शब्द उनको मैं आपको जल्दी से दिखा देती हूँ आप चाहें तो जरूर ही आप अपनी पसंद के जो हैं और शब्द यहाँ पर वो आप लिख सकते हैं आप चाहें तो अपनी पसंद के शब्दों से वाक्य बना सकते हैं तो सबसे पहला जो हमने यहाँ पर बनाया है वो हमने मुरली धर से बनाया है उसके बाद हमने बनाया है पीतांबर से बनाया है फिर हमने अधर से बनाया है फिर हमने स्वांग से बनाया है वाक्य यहां पर और पांचवा हमने बनाया है वाक्य मोर पक्खा से मतलब की मोर के पंखो का मुकुट तो आप चाहें तो आप अपनी पसंद के जो शब्द हैं य बिल्कुल पूछ सकते हैं हमसे अगर कोई और भी आप वाक्य बनाना चाहते हैं तो आप उसमें help चाहते हैं तो आप वो भी मांग सकते हैं ध्यान रखेगा कि यह जो हम answers आपको बता रहे हैं यह sample answers है कि आपको समझाने के लिए आप अपने answers खुद लिखी और इससे थोड़ा idea ले सकते हैं आप या फिर इन answers से आप cross check कर सकते हैं कि यह answers ठीक हैं कि नहीं हैं आपके answers और साथी आप अपनी teacher से भी discuss कर सकते हैं इस channel को like और subscribe जरूर कीजिए और साथी साथ अच्छे से videos देखिए ताकि आप अच्छे से इनका जो content है वो समझ पाएं Thank you